हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Kaajal Mangukiya, practising gynaecologist, obstetrician and IVF specialist from Orchid Hospital and IVF centre Surat. नमस्कार, आपका स्वागत है ऑर्किड पेशेंट्स अवेयरनेस सीरीज़ में। और फ्रेंड्स, काफ़ी बार हमने देखा है कि ओपीडी में जब हम काउंसलिंग करते हैं कि एग्स की क्वालिटी अच्छी नहीं है या तो स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो जो भी पेशेंट्स का IVF साइकिल चल रहा होता है, जैसे ही ओवम पिकअप होता है, IVF इक्सी की प्रोसीजर हो जाती है और उनको जब काउंसलिंग करते हैं तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि पेशेंट इमीडिएटली रोना स्टार्ट कर देते हैं। They feel कि IVF ही हमारे लिए लास्ट ऑप्शन है और उसमें भी अगर अंडे की क्वालिटी या तो स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो अभी तो कोई एक्सपेक्टेशन ही नहीं है कि वह प्रेग्नेंट हो सके। तो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। आज इस वीडियो के माध्यम से ऐसे ही जो कपल्स हैं जिनके एग्स क्वालिटी में या तो स्पर्म क्वालिटी में तकलीफ़ आ रही है, उनके लिए स्पेशली यह वीडियो बनाया है कि Poor-Quality of Embryos क्यों बनते हैं, क्या-क्या रीजंस होते हैं Poor-Quality Embryos बनने के, embryos की ग्रेडिंग सिस्टम क्या होती है और किन रीज़न, क्या-क्या रीज़न होते हैं जिसकी वजह से पुअर embryos डेवलप होते हैं और उसका सोल्यूशन क्या होता है। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट जो है कि जब भी हम देखते हैं कि IVF के लिए जो पेशेंट्स इंडिकेटेड होते हैं, so either quality of the sperm या तो quality of the oocyte. So जैसे हम अगर बात करते हैं इन डिटेल, तो फीमेल्स जो रहती हैं उनकी एज कितनी है, उनका anti Mullerian hormone A M H value कितना है, सो यह सारे फैक्टर्स और number of, uh, antral follicle count, इसके ऊपर क्वालिटी ऑफ the, uh, जो ऊसाइट होती है वह डिपेंड करता है। दूसरा है कि स्पर्म पैरामीटर्स, तो स्पर्म पैरामीटर्स में जैसे, अ, स्पर्म का मोटिलिटी कम है या तो, अ, काउंट कम है या तो मॉर्फोलॉजिकली पुअर स्पर्म्स है या तो डीएनए फ्रेगमेंटेशन इंडेक्स जो होता है वह बहुत हाई होता है, तभी भी ऐसे पेशेंट में जो qual-, अ, embryos डेवलप होते हैं वह Poor-Quality के डेवलप होते हैं। इवन काफ़ी बार हमने देखा है कि जैसे आजकल काफ़ी लोग फिटनेस फ्रीक होने लगे हैं, जिम, एक्सेसिव जिमिंग करते हैं, इवन स्टीरॉइड्स वगैरह का अगर इंटेक करते हैं तो ऐसे पेशेंट में भी क्वालिटी ऑफ द स्पर्म जो है वह, अ, इतनी अच्छी नहीं होती है। दूसरा कि जो इंडस्ट्रियल जोन में काम करते हैं, जैसे सूरत के नियर बाई है, अंकलेश्वर वगैरह है, भरूच है, तो जो इंडस्ट्रियल जोन में काम करते हैं, जो, अ, एनवायरनमेंट में जो पोल्यूशन होता है या तो केमिकल्स जो होते हैं उसकी भी इफ़ेक्ट आती है स्पर्म के ऊपर। सो फ्रेंड्स, यह सारे रीज़न होते हैं स्पर्म क्वालिटी पुअर होने के। तीसरा कि, अ, काफ़ी बार जैसे मेल या तो फीमेल पार्टनर दोनों का डिटेल में हिस्ट्री लेना बहुत ही आवश्यक होता है। जैसे कि अगर फीमेल को एसोसिएटेड मेडिकल कंडीशंस है, जैसे कि डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर हाई रहता है उनका, या तो एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन चल रही है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, इवन एंडोमेट्रियोसिस अगर एसोसिएटेड विथ है तो यह भी रीज़न होते हैं। इवन जेनिटल कॉक्स है, तो कोई भी मेडिकल डिजीज़ अगर है जो भी मेल या तो फीमेल पार्टनर्स को, तो इसकी भी इफ़ेक्ट पड़ती है जो ऊसाइट या तो स्पर्म की क्वालिटी के ऊपर। चौथा एक रीज़न होता है कि जैसे स्टिमुलेशन प्रोटोकॉल, काफ़ी बार ऐसा होता है कि इनिशियली सपोज़ एचएमजी करके जो हार्मोन्स आते हैं उसके इंजेक्शन स्टार्ट किए हैं और in case quality of the oocyte अच्छी नहीं है तो नेक्स्ट टाइम जब भी सेकेंड साइकिल करते हैं तभी रिकॉम्बिनेंट एफएसएच यानी कि जो मॉलिक्यूल है वह भी चेंज करके देख सकते हैं। सो काफ़ी बार जैसे होता है कि जो इंजेक्शन होता है तो वह इंजेक्शन की जो पोटेंसी है, कोल्ड चेन मेंटेन होना, इंजेक्शन जो लिक्विड है उसमें प्रोटीन की मात्रा कितनी है, तो यह सारी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब भी हम IVF साइकिल करते हैं। दूसरा जो मेन हार्ट या तो सोल ऑफ the IVF या IVF ट्रीटमेंट का जो कहा जाता है that is the IVF lab यानी कि embryology लैब, जिसके अंदर यह जो गैमेट्स होते हैं उसमें जो प्रोसीजर की जाती है। सो जो लैब है उसका एनवायरनमेंट कि लैब में जो पार्टिकल काउंट है वह कितना है, लैब में ह्यूमिडिटी कितना है, टेम्परेचर कितना है, पीएच कितना है, तो यह सारी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हमें हम जो बोलते हैं कि पार्टिकल काउंट कितना है, यह सब मेजर करना और रेगुलर क्यू ए क्यू सी यानी क्वालिटी कंट्रोल वगैरह करना बहुत ही आवश्यक होता है। दूसरी बात होती है कि जो कल्चर मीडिया हम यूज़ करते हैं ड्यूरिंग the IVF procedure यानी इक्सी प्रोसीजर के टाइम जो कल्चर मीडिया यूज़ होता है उसकी ऑस्मोलैरिटी से लेकर कोल्ड चेन से लेकर एवरीथिंग is very important. बाद में इंपॉर्टेंट है कि जो एम्ब्रियोलॉजिस्ट है जो यह प्रोसीजर करने वाले हैं यानी कि जो इक्सी प्रोसीजर है जो एम्ब्रियोलॉजिस्ट परफॉर्म करते हैं तो उसमें भी यदि सीनियर एम्ब्रियोलॉजिस्ट है या तो well trained embryologist is necessary. और last but not the least is the mental health of the couple. जो कपल है अगर ज़्यादा स्ट्रेस, एंग्जाइटी वगैरह रखते हैं, डिप्रेशन वगैरह है, तो ऐसे जो भी आपके साइकोलॉजिकल जो इश्यूज़ होते हैं, काफ़ी बार ऐसा हमने देखा है कि फैमिली सपोर्ट नहीं करती है, फाइनेंशियल क्राइसिस होते हैं, तो यह सारी चीज़ की वजह से भी उनको मेंटल हेल्थ अफेक्ट होती है। और यदि मेंटल हेल्थ स्टेबल नहीं होती है या तो ज़्यादा एंग्जाइटी वगैरह है तो that also affects the quality of the sperm and the oocyte. So friends, यह सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आज मैंने डिटेल में बात की है कि जिसके ऊपर क्वालिटी ऑफ the embryos जो है वो डिपेंड करता है। दूसरा कि जब भी हम काउंसलिंग करते हैं तो पेशेंट को ऐसा लगता है कि फॉर एग्जांपल grading of the embryos की ग्रेडिंग कैसे की जाती है उसका भी मैं ब्रीफ में जानकारी देने वाली हूँ। सो बेसिकली जो है तीन ग्रेड्स होते हैं। ग्रेड वन embryos जो होते हैं, जो आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि कॉम्पैक्ट एम्ब्रियो होता है, जो भी मटेरियल है वह एकदम पास पास में होता है, यानी कि कॉम्पैक्ट एम्ब्रियो हम बोलते हैं उसको, और उसका जो लाइनिंग होता है वह एकदम वेल डिफाइंड होता है। दूसरा क्वालिटी जो है that is grade two embryos, जहाँ पे जो इंटरनल मटेरियल होता है embryos का वह लूज होता है और लाइनिंग जो है वह एकदम वेल डिफाइंड नहीं होता है। और ग्रेड सी embryos जो है जनरली वी डोंट प्रेफर कि ग्रेड सी embryos ट्रांसफ़र करें, जिसमें बहुत ही कम जेनेटिक मटेरियल होता है और उसकी जो लाइनिंग वगैरह होता है वो रेगुलर नहीं होता है, इरेगुलर होता है, वेल डिफाइंड नहीं होता है। So that is a grade C embryos. दूसरा जो ग्रेडिंग होता है जिसमें A B and C, so A A A B यह जो ग्रेडिंग होता है that is the best quality of the embryos. So we already given the chart जिसमें सारे grading of the embryos mention किया हुआ है। सो फ्रेंड्स जनरली हम प्रेफर करते हैं कि फोर ए ए या तो five A A, four A B या तो फाइव ए बी, यह सारे जो ग्रेडिंग होते हैं यह बेस्ट क्वालिटी के embryos होते हैं। और जो ग्रेड ए embryos है उसमें इम्प्लांटेशन रेट और प्रेगनेंसी रेट जो रहते हैं वो हमेशा हायर साइड पे रहते हैं। On an average it is about sixty to sixty five percent. So friends, यह वीडियो के माध्यम से मैंने कोशिश की है कि जो भी ऐसे कपल्स हैं जिनमें ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है कि IVF साइकिल हुआ है, उनका क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो शायद इस वीडियो से उनको थोड़ी और डिटेल में जानकारी मिल सकती है। और ऐसे ही आपके कोई भी क्वेरीज रहेंगे इस टॉपिक के रिलेटेड तो आप क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख दीजिए, हम जल्दी कोशिश करेंगे कि आपके इन सवाल के जवाब दें। Thank you.